Assalamualaikum my youtube family, सब कैसे हैं, मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे, रात बहुत तो जाता होगी, इसलिए थोड़ा सा इसना बोल रहे हैं, अच्छा, आज की वीडियो है जी, हम लोग ने हेर की ट्रांस्वरमेशन करनी है, हेर डाय करना है, और हेर कटिंग करनी है, हेर डाय पहले आप लोग यह देख लें, यह कलर आया है, यह वाला, बहुत ही प्यारा कलर आया है, शुदीद प्यारा लग रहा है मुझे, अच्छा, इसकी पीछे लॉजिक है एक, जब मैंने लाइट ब्राउन कलर करवाया था, मतलब ब्लॉंट कलर करवाया था, ब्ल दो एडिटिंग हो जाती है, और उस येलो पांध था, उसको खतम करने के लिए मैंने यह वला कलर लिया है, क्यूंकि मुझे चाहिए था चौकले ब्राउन सा कलर, जो ब्लैक की टोन में ना हो, लेकिन मेरे बाल ब्राउन की टोन में हो, जब सूरज में जाऊं तो जादा ल किस तरह किस तरह लगाया, और फिर हम कटिंग करेंगे, चलें जी, हेर डाय करते हैं, हाँ जी, यह हैं जी, सारे कलर्स जो के मैंने इस्तमाल करने, यह ठीक है, एक यह कलर है, एक यह कलर है, यह 40 वॉल्यूम का डिवेलपर है, ठीक है, अच्छा, मेरे दमाह में पता नहीं क लॉरियल का, ड्रेवलॉन का लिया है, 51, लाइट प्राउन, और फार्मसी का लिया है, जी, 5CP, लाइट एश प्राउन, और एक मैंने 40 वॉल्यूम डिवेलपर लिया है, पहले मैं आप लोग को इसके अंदर चीज़े दिखाती हूं, क्या-क्या है, हाँ जी, लॉरियल का ब अब देखते हैं, रेवलॉन के अंदर से क्या निकलता है, रेवलॉन का बॉक्स खोल लिया है, इसके अंदर सबस्पहले कंडिशनर एक आएगा, फिर इस वह कलर आएगा, फिर यह डिवेलपर आएगा, ठीक है, और इसका नंबर है, 51, लाइट ब्राउन, और जो यह जी, फ्रामसी का कलर है, यह है, फाइव सी पी, लाइट एश ब्राउन, यह जी, तीनों पैकिट के तीनों कलर मैंने अलग अलग रख ली हैं, अगर आप लोग ने तीनों यह कलर नहीं लेने तो आपने ना क्या करना है, फ्रामसी का कलर लाजमी लेना है, उसके लावा या लॉर करने के लिए सबसे पहले यह फ्रामसी का मैं डालती हूँ यह मैंने पूरा इसके इंदर डाल दिया ठीक है उसके बाद हाफ लॉरियल डालूंगी हाफ रेवलॉन डालूंगी अगर आप लोग ने तीन का खर्चा नहीं करना मतलब दिल नहीं करा लेने का तो आप लोग एक ल इमने पूरे का पूरा डाल दियाु उसके बारी आती है 40 ट्वेलपर जो मैंने लिया था वह मन पूरे का पूरा डाल दिना इख फ्रामसी का पूरा और 40 ड्वेल ज़ववेल्पर पूरा हमने इसके itetर दाल देने है और जो लॉर्यल का और जो रेवलॉन का था जिसतरह हमन फिर भी पूरा डालना है और Revlon यूज़ करेंगे लॉरियल यूज़ करेंगे उनकी पूरी पूरी बॉटल आप लो ने अंदर मिक्स कर देनी है ठीक है अब ये देखें जी मैंने आदा आदा डवेलेपर भी अंदर डाल दिया ये पूरा पहले क्योँ ने ढ़ला ठीक है? उसके बाद अब मैं डालूँगी ये दोंगो हाफ आफ डालूँगे ये देखें जी ये दोने मैंने हाफ आफ इसके अंदर शामिल कर दिये अब इसको हमने अच्छी तरह मिक्स करना है mix करने के बाद इसको 5 मिनट का gap देना है और दोबारा miks करना है तेल ना लगा हो बालो में 45 मिनट के लिए apply करना है बालो के अदर lams बिलकुल भी ना हो mixture के अंदर बिलकुल smooth mixture बना होना चाहिए ठीके इसको जतनी अची तरह mix हो सके आपने इसको अची तरह मिक्स करना है जहां जहां आप लोग को लगता है कि आपका हेर कलर लग सकता है वहाँ पे वैसलीन अप्लाई करने है वैसलीन से क्या होगा आपका हेर कलर आपके सकिन के साथ नहीं लगेगा ये देखें जी अच्छी तरह मैं मिक्स कर रही हूं अभी भी लंज है मैं लंज को खतम करने कोशिश कर रही हूं आपने भी अच्छी तरह इसको मिक्स करके सारे लंज खतम कर देने है ठीक है अब बारी आती है हेर कलर अपलाई करने की सबसे पहले स्टेप होता है हेर कलर पसीना भी नाया हो ठीक है उसके बाद हमने अच्छी तरह ब्रश कर लेना है पार्टीशन कर लेनी है और बारी-बारी हमने अच्छी तरह एक्वल अमाउंट में सारा हेर कलर अपलाए कर देना है बालों के पर इदर आपको सग्छी तरह नज़र नहीं आएगा लाइट चल न उन बालों पर आएगा जिन लोगे मेरी तरह गंदे से बाल हो गए है औरेंज कलर के ठीक है अगर आप लोगे वर्जिन हेर्स हैं ब्लैक हैं तो आप लोगे सिर्फ फ्रामसी अप्लाई कर लें आपको गुजारा हो जाएगा यह देखें जी शौपर मैंने चड़ा लिया 45 मिनिट्स के लिए 45 मिनिट्स पर शैंपू करूंगी कंडिशनर करूंगी और जिस तरह बाल दोते हैं आप लोग वैसे दो लेने शौपर चणने का मकसद है हीट से कलर जादा अच्छा आता है यह जी अब मैं नहा के वापस आती हूँ नहाने के बाद मैंने बलो ड्रैर किया फटा फट मैंने का फटा फट बाल सुख चले लिए न्यू पिएस बोलना शुरू हो गया यह ड्रैस पिर मैंने बंद कर दिया यह चलें जी अब हम करते हैं कटिंग सबसे पहले आप हेर का क बाल थे यह बहुत लाइट ब्राउं घीक है अगर उर्जीन हेर यह लेगे ब्लैक बाल यह करेंगे तो उनके ऑपर यह रंग नहीं आएंगा उनके काले की काले रहेंगे बाल ठीक है चले जिब hair cutting करते हैं हमने partition कर लेनी है एक तरफ देखे हैं ये हमने partition कर दी अधर clip लगाया और सबसे पहले हम इस partition को करेंगे अच्छा एक side के ना दो step होते हैं पहले step में हमने छोटे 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 partition लेनी होती है और उनको तिर्शे cut में काटना होता है तिर्शे cut में काटना है अब याद लोग देखिएगा दो करके दिखाऊंगी और फिर fast forward पे लगा दोगे ठीक है वनना वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएगी ये जी कैंची पकड़ी है और बालों को बिलकुल straight कर लेना जिस तरह मैं उंगलियों के दिर्मियान में लाँगी कैंची भी दूसरी ने ले लेनी कपड़ा काटने वाली बाल काटने वाली कैंची लेनी वनना बालों की growth रुक जाती होती है आप लोगों ने कपड़ा काटने वाली नहीं लेनी बिलकुल भी यह देखें जी हमने तिर्चा करके बालों को पकड़ा और इस तरह इस तरह अंदर की तरफ हम लोग अब काटने वाल यह देखें पहला मैं रख रही हूं अपनी चेन से थोड़ा सा पास यह थोड़ा सा उपर यह देखें जी टेडी करके गैंची हम लोगों ने यह बाल काट दिया ठीक हो गया इसी तरह हम लोगों ने इस साइट के सारे बाल काट देने वे फटा फट काट दी हूं और फास फावर्ट के लगाती हूं यह देखें जी हम लोगों ने छोटी छोटी पार्टीशन लेनी है और इसको अच्छी तरह हम लोगों ने काड़ देना है तिर्चा रखके काड़ने ठीक है जो आखरी वाली लट्टो होगी ना मतलब जो पीछे वाली साइट से उसको हमने कुछ जादे ही तिर्चा रखना है ताकि लेंथ हमारी छोटी ना हो बाकी लेयर जादा सारी आजए यह जी पहला स्टेप कंप्लीट हो गया अब दूसरा स्टेप यह होता है कि हम लोग ने जब जादा सा पहला स्टेप देगे कंप्लीट अब यह दूसरा स्टेप यह है पहले हमने थोड़ी थोड़ लेयर लेनी थी अब हमने पूरे बालों की इस साइट के तीन लेयर लेनी है और उसको पकड़के ट्रिम करने है एक लेयर दो लेयर और तीन लेयर ठीक है में इसको cutting करनी है अब जी मैं fast forward पे लगाती हूं दूसरी side भी इसी तरह करेंगे पहले step में थोड़ा थोड़ा section लेंगे दूसरे step में तीन section में इस तरह तरह काटेंगे फटा फट जी हमने दूसरे side की भी कर ली पहले छोटे section लिया फिर तीन section में cutting कर ली अब आता है जी last step last step में हमने क्या करना है इसको मैं fast forward नहीं लगा रही हम लोगों ने जिस तरह पफ बनाते है ना उतने बाल पकड़ने है और जो बाल है हमारे उल्टे हाथ में होने चाहिए और जो सीधा हाथ है हमारा free होना चाहिए कैंची पकड़ी होनी चाहिए यह देखे सीधे हाथ में हम कैंची पकड़ेंगे और उल्टे हाथ में हम बाल पकड़ेंगे यह हमने बाल पकड़ दिये अब यह देखे जो नीचे पूछे शूचे आप लोगो नजर आ रही है ना अब यह कैंची लेंगे और इसको तिर्चे रुख में नीट कर देंगे यह जी कैंची पकड़ी और यह नीट कर दिया ठीक हो गया अब हम एक और सेक्शन पीछ से पकड़ेंगे इसको आगी रहने देंगे और पीछे से इसको पीछे कर देंगे बालों को एक और सेक्शन पकड़ेंगे ये देखें जी ये हमने काड़ दिया इसको भी हम आगे कर लेंगे अब जो लास सेक्शन पीछे रहे गया है उसको पकड़ेंगे इसको ज़रा मैं कलिप लगा लेती हूँ मुझे नजर नहीं आरहे आप लोग ये जी कलिप लगाया और ये आखरी सेक्शन भी आगे लेकिया है और जिनाम साब कट था ये वो पीछे बाल चूट गए वो नजरी नहीं आ रहा था वो पीछे रहे बाल चलो कोई गल नहीं तूसी सारे ले आना अगे ठीक है वीडियो बना रहे थी न वो थोड़ी सी ये जी हमारी कटिंग हो गई कम्पलीट और बहुत प्यारी लगती है कटिंग बहुत हसीन लगती है ये देखिए आप लोग कैसे बालों में जान आ गई है और अलग अलग कटिंग लग रही है अभी मैं इसको आपको प्रॉपर स्टाइलिंग करके दिखाऊंगी फिर आप लोग को कटिंग बता चले किस तरह कटिंग बता नहीं चलती पालर भी जा तो आपको ब्लो ड्रायर करती है ताके पता चले ये कटिंग होई है चले जी अब हम हलका सा स्टाइलिंग करते है ये जी मैंने हलका सा पफ पकड़ा और आगे से थोड़ी सी लट निकाल लूँगी खुद ही निकल गी खुद ही निकल गी जी यहां पे क्लिप लगा दूँगी और अब हम करेंगे स्ट्रेटनर आउन कर लिया मैंने और अब मैं हलकी स्टाइलिंग करूँगी ताकि आप लोग को लेर्स कंप्लीट नजर आ जाए स्ट्रेटनर गरम था हलका साब साइट से फोल्ड करेंगे ये देखें बिलकुल एंड्स पर जाकर फोल्ड करेंगे ये देखें जी फटा फटा अब हम लोगों ने अपने बाल बना लेने हैं साइट जो लास्ट कॉर्निर्स होते हैं उदर से हमने लका सा फोल्ड करने हैं ब्लोड रायर वाली एफेक्ट आ जाता होता है दोने साइट से हमने कर लिये ये है जी फाइनल लुक ये देखें जी ये आप लोगो फाइनल लुक लेयर पे लेयर नजर आ रही होगी डबल लेयर्स हैं ये आप लोगोंने और छोटी करनी है और करने लेकिन इतनी सबसे डीसेंट लगती है हर तरह का हेर स्टल बन जाते है ठीक है जी ये देखे जी मैं आप लोगो को करके दिखा रही हूँ हर तरह से हिला हिला के दिखा रही हूँ जी चनाब अमीद है जी आज की वीडियो आप लोगो बहुत अच्छी लगी होगी मुझे तो बहुत सकूना आ गया क्योंके तीन से चार महीने हो गया थे हेर कटिंग नहीं की थी बिल्कुल भी और हेर डाय से कोभी तीन महीने हो गया थे बाल इतने लाइट वेट और अच्छी बाल से फ्री हो गया ना सकूना गया और अब अगर आप लोगे ये बला करें और कटिंग करें तो मेरे साल लाज़ी फीड़बेक शियर कीजएगा मैं आप लोगे फीडबेक एंजार करूंगी, अपने बहुत सदा खियार रखियेगा, दौाओं में याद रखियेगा, अल्ला हाफिज!